नमस्कार बच्चों, कक्षा 10 एक्सरसाइज 8.1 का दसवां प्रश्न अभी हम करने जा रहे हैं। प्रश्न है, त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है। देखिए ये एक त्रिभुज है पी क्यू आर, इसमें कोण क्यू जो है यह समकोण त्रिभुज है, यानी कि क्यू कोण समकोण है, यानी 90 डिग्री का है। P R plus Q R बराबर है 25 सेंटीमीटर के। मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूं ताकि आपको क्वेश्चन साफ दिखाई दे। P R plus Q R बराबर है 25 सेंटीमीटर के और पी क्यू है 5 सेंटीमीटर के बराबर। हमें साइन पी, कॉस पी और टेन पी के मान ज्ञात करने हैं। तो आइए बच्चों शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, ये त्रिभुज है पी क्यू आर, तो त्रिभुज पी क्यू आर में हम पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं। पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार बच्चों, पाइथागोरस प्रमेय क्या है? किसी भी समकोण त्रिभुज में हाइपो स्क्वायर बराबर base square plus perpendicular square. तो इसमें पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार हमारे पास आ गया हाइपोटेन्यूज है पी आर, पी आर का स्क्वायर बराबर होगा बेस है पी क्यू, पी क्यू का स्क्वायर और परपेंडिकुलर है क्यू आर, यानी क्यू आर का स्क्वायर। तो देखिए बच्चों, पी आर किसके बराबर है? यहाँ से हम पी क्यू स्क्वायर को उसी तरफ रहने देते हैं, तो क्यू आर स्क्वायर इसके साथ प्लस हो रहा है पी क्यू स्क्वायर के साथ, उधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, यानी पी क्यू स्क्वायर बराबर रह गया P R square, Q R square इधर प्लस हो रहा था उधर आके हो गया माइनस, यानी क्यू आर स्क्वायर के। अब देखिए पी क्यू किसके बराबर है? पाँच सेंटीमीटर के। तो पी क्यू की जगह मैं लिख देता हूँ पाँच का स्क्वायर बराबर, ये देखिए ये बच्चों बन गया A square minus B square, जो कि होता है A plus B into A minus B के। इसमें आप देखिए पाँच का स्क्वायर हो गया पच्चीस बराबर P R plus Q R, देखिए P R plus Q R हमें दिया हुआ पच्चीस सेंटीमीटर इंटू इस ब्रैकेट को ऐसे ही रहने दो P R minus Q R, पच्चीस इसके साथ गुना हो रहा है, इधर जाएगा तो भाग हो जाएगा, ये आ गया P R minus Q R. तो यहाँ से देखिए बच्चों 25 से 25 कट जाएगा एक, यानी कि हमारे पास एक इक्वेशन आ गई P R minus Q R बराबर एक। इसको ले लो इक्वेशन नंबर वन। और दूसरी इक्वेशन ये है P R plus Q R, P R plus Q R बराबर है 25 के। इसको मान लो इक्वेशन नंबर दो। यदि हम इन दोनों इक्वेशनों को ऐड कर दें, adding equation one and equation two, तो P R plus P R हो गया two P R minus Q R plus Q R हो गया ज़ीरो बराबर पच्चीस प्लस एक हो गया छब्बीस। तो यहाँ से पी आर किसके बराबर आ गया छब्बीस बटा दो, छब्बीस से दो कट के हो जाएगा तेरह, यानी तेरह सेंटीमीटर। तो बच्चों हमारे पास आ गया पी आर बराबर तेरह सेंटीमीटर। अब इसको हम इक्वेशन वन में रखते हैं। In equation one P R, P R है तेरह के बराबर माइनस क्यू आर बराबर, देखो P R minus Q R बराबर एक। ठीक है बच्चों, तो पी आर आपको बीच में थोड़ा सा दिखाई नहीं देगा, मैं थोड़ा सा दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ, वो पेज ऊपर हो नहीं पाएगा। देखिए P R minus Q R था एक के बराबर, P R plus Q R हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था पच्चीस के बराबर, तो दोनों को इकट्ठे लिखा, adding equation one and two, equation एक और दो को प्लस किया, P R plus P R हो गया two P R minus Q R plus Q R हो गया ज़ीरो, पच्चीस प्लस एक हो गया छब्बीस, तो टू पी आर बराबर छब्बीस, पी आर किसके बराबर आ गया, दो इधर गुना हो रहा है उधर जाके हो जाएगा भाग, छब्बीस बटा दो, दो से छब्बीस कट गया तेरह, तो पी आर आ गया तेरह सेंटीमीटर के बराबर। इसे हमने डाला है इक्वेशन नंबर वन में, पी आर की जगह लिखा तेरह माइनस क्यू आर की जगह क्यू आर, क्योंकि क्यू आर हमें पता नहीं है और यहाँ है वन, तो ये आ गया तेरह माइनस एक बराबर क्यू आर, यहाँ से क्यू आर हमारे पास आ गया है तेरह माइनस एक बारह सेंटीमीटर। तो देखो ये पी आर पता लग गया, क्यू आर पता लग गया, और क्वेश्चन में हमें पी क्यू दिया हुआ था। ठीक है बच्चों, तो त्रिभुज के हमें तीनों भुजाएं दे दी गई हैं। देखिए ये त्रिभुज था, मैं दोबारा यहाँ बना रहा हूँ, इसमें ये है पी क्यू आर। अब क्वेश्चन के हिसाब से देखिए पी क्यू दिया हुआ है पाँच सेंटीमीटर, पी क्यू पाँच, क्यू आर, क्यू आर अभी हमने निकाला है बारह सेंटीमीटर, तो क्यू आर लिख दिया बारह, और पी आर है तेरह सेंटीमीटर, ये देखिए तेरह सेंटीमीटर। अब इसके हिसाब से हमें क्वेश्चन में बोला गया है Sine P, cos P, tan P निकालो। तो ये बहुत आसान है बच्चों। अब देखिए साइन पी, साइन पी होता है परपेंडिकुलर बटा हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर इसमें है, देखिए परपेंडिकुलर इसमें है क्यू आर जो कि है बारह सेंटीमीटर बटा हाइपोटेन्यूज है तेरह सेंटीमीटर। तो सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास बच गया बारह बटा तेरह, यानी साइन पी कितना आ गया बारह बटा तेरह। इसी तरीके से बच्चों हम निकालेंगे कॉस पी। कॉस पी का फार्मूला है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। देखिए बेस है पाँच बटा हाइपोटेन्यूज है तेरह। ठीक है बच्चों, तो कॉस पी आ गया पाँच बटा तेरह के बराबर। और इसी तरीके से हमें निकालना है टेन पी। टेन पी का फार्मूला होता है परपेंडिकुलर बटा बेस। परपेंडिकुलर है बारह बटा बेस है पाँच, बेस है पाँच। तो बच्चों इस क्वेश्चन में हमें तीन चीज़ें निकालनी थी, साइन पी जो कि आया है बारह बटा तेरह, कॉस पी जो कि आया है पाँच बटा तेरह, टेन पी जो कि आया है बारह बटा पाँच। तो इस प्रकार से हमने इस प्रश्न में ये तीनों वैल्यूज़ निकाली हैं। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्नावली के अन्य प्रश्नों को देखने के लिए, समझने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे वीडियोस को लाइक भी कर सकते हैं। धन्यवाद।